नमस्कार, आप देख रहे हैं क्या हाल आपका और आपके साथ मैं हूं गुंजन मित्तल। हम एक बार फिर हाजिर हैं आपका अपना हेल्थ शो लेकर, जिसका मकसद है आपको हेल्थ के प्रति हमेशा जागरूक रखना। हमने अपने शो में कई बीमारियों के बारे में बात की है, लेकिन आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे विषय पर जिसके बारे में लोगों को जागरूक करना बेहद ज़्यादा ज़रूरी है। आजकल घरों में जानवरों और पक्षियों को पालना एक ट्रेंड सा बन गया है। लोग अपने पालतू जानवरों को घर के सदस्य की तरह रखते हैं, उन्हें हाथ में उठाते हैं, खिलाते हैं, उनके साथ खेलते हैं। कुछ लोग तो उन्हें अपने साथ तक सुलाते हैं और उनकी पूरी देखभाल करते हैं। हम मानते हैं अच्छी बात है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि आपके घर में पल रहा जानवर जाने अनजाने आपके घर के सदस्यों को कई गंभीर बीमारियां दे सकता है। तो आज के अपने शो में हम इसी विषय पर अपने एक्सपर्ट से चर्चा करेंगे। आखिर पेट एनिमल से व्यक्ति को किन बीमारियों का खतरा हो सकता है और उनसे कैसे अपना बचाव किया जाए। आज इस विषय पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ है फोर्टिस मेमोरियल रिसर्च इंस्टीट्यूट से एडिशनल डायरेक्टर हैं internal medicine doctor Bela Sharma. Doctor, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे शो में।
Thank you.
डॉक्टर, आजकल आप देख रहे हैं कि पेट लवर्स की जो संख्या है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ती जा रही है। हम अपने आस पड़ोस में भी देखते हैं, हमारे रिश्तेदारों में भी लोग Pets को रखते हैं, तो इससे हमारी हेल्थ पर क्या प्रभाव पड़ता है? और ख़ासकर मैं घर में जब बच्चे और बुज़ुर्ग हों तो और किन किन जानवरों को रखने से कौन कौन सी बीमारी का खतरा बढ़ता है?
हाँ, सो बहुत अच्छा आपने सवाल पूछा है गुंजन जी। सो uh, घर में Pets रखना एक तरीके से तो हम लोग मानते हैं कि मेंटल हेल्थ के लिए बहुत अच्छा रहता है, लेकिन uh, एक चीज का हमें ख्याल रखना चाहिए कि कुछ Pets हैं जैसे uh, जो हम लोग uh, अगर कॉमनेस्ट पेट हम लोग रखते हैं, कुत्ता पालते हैं, uh, बहुत फेथफुल होता है, अनकंडीशनल लव देता है। लेकिन कुछ जो कुछ ब्रीड्स होती हैं जो बहुत ज्यादा जिनके बाल झड़ते हैं और कुछ लोगों को अ, उसके कारण एलर्जीज हो सकती हैं, सांस की तकलीफ हो सकती है, स्किन एलर्जी हो सकती है, खासकर छोटे बच्चे अ, अ, जो बहुत ज्यादा बच- अ, जानवर के करीब रहते हैं, अ, अ, कुत्ते से बहुत प्यार करते हैं, तो कई बार वो उस बाल को स्वॉलो भी कर सकते हैं, जिसके कारण उन्हें हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है।
जी।
अ, बुजुर्गों को जिनको अ, अगर सांस की तकलीफ है, जिनको एस्थमा की परेशानी है, तो वो बढ़ सकती है। अ, इसके अलावा अ, जैसे अ, हमने देखा है कि बहुत बार अ, बहुत लोग उसको जानवर को बाहर से घुमा के लेके आते हैं, अपने पेट को बाहर से घुमा के लाते हैं।
अपने तो हाथ पैर हम लोग धो लेते हैं, मगर अपने पेट का जो है वो इतना ज़्यादा ख्याल नहीं रख पाते हैं।
जी बिल्कुल।
अ, या तो हम लोग अपने पेट को भी जब बाहर से लेके आते हैं उसके अच्छी तरह से पैर धुलाए जाएं, उसका अच्छी तरह से मुंह साफ किया जाए, उसके बाद ही उसको घर के अंदर लाया जाए। अ, क्योंकि अगर आपने अपने पेट को अपने घर के सदस्य की तरह रखा है तो उसकी सफाई का, उसके सेहत का भी उसी तरह से ख्याल रखना चाहिए, उसके खाने पीने का, उसके रहन सहन का भी उसी तरह से ख्याल रखना चाहिए।
जी।
तो जो कॉमनेस्ट बीमारियां हमें हो सकती हैं वो एक तो सांस की एलर्जी की, स्किन की प्रॉब्लम है। दूसरा अ, जो एनिमल्स में टिक्स होती हैं, अ, जिन्हें अ, जो स्किन में एक छोटी, जैसे इंसानों में जुएं होती हैं उस तरह की एक छोटी टिक्स होती हैं जो कई बार जानवरों से इंसानों में हो जाती हैं, फ्लीज जिनको कहते हैं, तो फ्ली बोर्न डिजीजेस हो जाती हैं। सो उनसे बचाव करना बहुत ज़रूरी है। इसके लिए ज़रूरी है कि पेट को बार बार हमें वेट के पास ले जाना चाहिए और स्किन की उसको कोई भी प्रॉब्लम है तो उसका इलाज रेगुलर होना चाहिए।
जी, आप यहाँ पर साफ सफाई का बहुत ज़्यादा ध्यान देने को कह रही हैं डॉक्टर बेला, पर कुछ लोग अपने Pets की साफ सफाई पर काफ़ी ज़्यादा ध्यान देते हैं, वैक्सीन भी प्रॉपरली, प्रॉपरली करवाते हैं, तो क्या उन्हें भी किसी तरह की बीमारी का खतरा हो सकता है?
जी। एब्सोल्युटली। जी। जी, वैक्सीन बहुत ज़रूरी है। जैसा कि अ, हम लोग जानते हैं रेबीज एक ऐसी बीमारी है जिसका एक्चुअली में कोई इलाज नहीं है। सो, अपने Pets को रेबीज से बचा, पेट से अपने आप को बचाने के लिए वैक्सीन कराना बहुत ज़रूरी है।
जी।
और सफाई का एक मैं और अ, बात कहूंगी, हम लोगों ने Pets रखना तो सीख लिया है, घर की सफाई करना सीख लिया, Pets की सफाई करना सीख लिया, इसके साथ साथ हमें अपने आसपास की एनवायरनमेंट की सफाई बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल।
मैंने बहुत देखा है, बहुत जो सोफिस्टिकेटेड सो कॉल्ड लोग हैं, अ, अपने पेट को घुमाने ले जाते हैं बाहर, उसका पेट जो है वो अपना काम करता है और उसको फिर वहीं छोड़ के चले जाते हैं।
जी।
अ, एक एक सिविक सेंस होती है। अ, आप आपके पेट ने जब अपना काम किया है तो आप अपना स्कूपर और पॉलिथीन साथ लेके जाइए, उसको कलेक्ट करिए और उसको भी डिस्पोज ऑफ करिए, है ना।
बिल्कुल।
अगर परिवार का सदस्य है तो आपके परिवार का सदस्य कोई बाहर अगर अ, कुछ करेगा तो उसको तो वहां आप नहीं छोड़ेंगे ना।
जी।
तो इसीलिए अ, उससे भी बीमारियां फैलती हैं, क्योंकि गलती से कोई अगर खेलते हुए बच्चा है, बड़ा है, उस पर स्टेप कर जाएगा, कोई गाड़ी उसके ऊपर से गुजरेगी तो वही गंदगी फिर हमारे घरों में आएगी।
जी। जी।
तो Pets के साथ एक ये प्रॉब्लम है जो अ, लोग और बहुत अनॉय हो जाते हैं उनको जब ये बात कही जाए कि प्लीज scoop this, ये जो आपके पेट ने यहाँ पे किया है इसको आप प्लीज साफ कर दीजिए।
जी डॉक्टर बेला, जब मैं इसके बारे में पढ़ रही थी, इस स्टोरी के बारे में मैं कवर करने की जब देख रही थी, तो मैंने ये भी पढ़ा कि डॉग के यूरिन से भी कुछ बीमारी फैलती है और ख़ासकर बारिशों के मौसम में, तो उसके बारे में आप क्या कहना चाहती हैं?
हाँ, सी ऐसा है कि अ, कोई भी एक्सक्रीटा जो है एनिमल्स का, फॉर दैट मैटर एनिमल्स और ह्यूमन बीइंग्स, सो एक्सक्रीटा इसीलिए उसको कहते हैं क्योंकि वो whatever is excess in the body, so उसके थ्रू इन्फेक्शंस हो सकते हैं, उसके थ्रू बच्चों में और बड़ों में, क्योंकि उसमें अ, कुछ ऐसे सब्सटेंसेस होते हैं जो स्किन के लिए हार्मफुल होते हैं, अ, कई बार उसके थ्रू इन्फेक्शंस फैल सकती हैं। तो अ, इसीलिए अ, हम लोग अपने जो एनिमल्स होते हैं उनको बाहर लेके जाते हैं।
जी।
जब बहुत छोटे होते हैं, Pets होते हैं, तब उनको प्रॉपर ट्रेन किया जाता है कि वो घर पे ना करें, स्पेशली जब छोटे बच्चे होते हैं या बहुत बुजुर्ग होते हैं। सो, उनके एनिमल्स के एक्सक्रीटा के थ्रू इन्फेक्शंस हो सकती हैं, वर्म्स हो सकते हैं, इसीलिए रेगुलर डीवर्मिंग करना बहुत ज़रूरी होता है। अ, जब आपके घर में ऑलरेडी कोई ऐसा व्यक्ति है जिसको कोई बीमारी है, एल्डरली हैं, जो अ, सांस की तकलीफ से पीड़ित हैं या जो डायबिटिक्स हैं जिनको जल्दी कोई भी इन्फेक्शन लग सकता है, तो हमें थोड़ा सा ज़्यादा केयरफुल रहने की ज़रूरत है।
जी डॉक्टर, आपने जैसे अभी कुछ सिम्टम्स की बात करी कि एलर्जी हमें दिखती है या हमें सांस लेने में जिनको प्रॉब्लम होती है उनको कुछ प्रॉब्लम दिखती है, पर इनको हम बड़ा कॉमनली देखते हैं, तो ऐसे आप कौन से सिम्टम्स की बात करेंगे जिनको हमें बिल्कुल नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए अगर हमारे घर में पेट हैं तो?
सी अगेन, जैसे कि मैंने पहले बताया, अगर कोई अ, सांस के मरीज हैं, जैसे अस्थमा की किसी को प्रॉब्लम है, क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव एयरवेज डिजीज जिसे हम कहते हैं, ब्रोंकाइटिस के मरीज हैं, अ, जो डायबिटिक्स हैं स्पेशली जिनमें इम्यूनिटी ऑलरेडी कम है, अ, कुछ सांस के मरीज ऐसे होते हैं जिनको बहुत जल्दी इन्फेक्शंस हो जाते हैं, अ, कुछ लोग जो किसी और बीमारी के लिए स्टेरॉइड ले रहे हैं जिसमें ऑलरेडी इन्फेक्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं, ऐसे लोगों को बहुत ज़्यादा केयरफुल रहने की ज़रूरत होती है क्योंकि कई बार जो एनिमल्स हैं उनके थ्रू फंगल इन्फेक्शन होने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं।
जी। जी। ओके।
और जो एनिमल्स का जो फर है या जो वो शेड करते हैं, कई बार स्किन शेड करते हैं, उसके थ्रू अगेन एलर्जीज बढ़ती हैं और कई बार इन्फेक्शन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं।
जी, एक हमने पहले भी एक स्टोरी करी थी, हम आसपास अपने घरों में देखते हैं बालकनी में कई बार कि कबूतर अपना घर बना लेते हैं और कई लोग कई तरह के पक्षी भी पालते हैं। तो कबूतर और इन पक्षियों से किस तरह की बीमारी हो सकती है, खासकर हम लंग्स की बात करें तो?
हाँ, सो कबूतर के बारे में तो मैं बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली फील करती हूँ क्योंकि अ, बहुत बड़ा मेनेस हो जाता है कबूतरों के कारण। लोगों को ये लगता है कि कबूतरों को दाना खिलाएंगे तो ये बहुत बड़ा पुण्य होगा, बट एक्चुअली में अ, ये अ, अ, पुण्य के बजाय एक थोड़ा सा नुकसान ही होता है, क्योंकि एक तो कबूतर जो हैं वो अ, बहुत अ, अ, जब कबूतर जहाँ पे रहते हैं वहाँ और कोई पक्षी नहीं आते।
जी।
तो जो जितने छोटे पक्षी हैं जैसे कि गौरैया है जो कॉमन हाउस स्पैरो है, या अ, जो बुलबुल हैं, ये जितने भी छोटे पक्षी हैं ये वहां पे नहीं रहते हैं।
जी।
ठीक है, ये आपने देखा होगा, नोटिस किया होगा कि जहाँ बहुत सारे कबूतर होते हैं वहाँ छोटे पक्षी नहीं आते हैं। और कबूतर स्पेशली उनकी जो ड्रॉपिंग्स होती हैं उनमें अ, इस तरह के कुछ कीटाणु पाए गए हैं जिससे चेस्ट इन्फेक्शन के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं, सिटाकोसिस जिसे कहते हैं।
जी।
देन एक तरह का फंगस होता है क्रिप्टोकॉकस जिसे कहते हैं, ये फंगल इन्फेक्शन के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं।
हम्म।
और कबूतर का क्योंकि साइज बड़ा होता है तो उसका ड्रॉपिंग का साइज भी बहुत बड़ा होता है। तो उसकी सफाई जब की जाती है, जो भी उसकी सफाई करेगा, जब एक बार ये ड्राई हो जाता है तो उसमें से जितने ये बैक्टीरिया हैं चाहे फंगल स्पोर्स हैं, ये हवा में डिस्पर्स हो जाते हैं। तो ऐसी जगहों पे जहाँ बहुत सारे कबूतर इकट्ठे होते हैं, खाते हैं, अ, और नेचुरली थोड़ी समय के बाद वो उनकी जो ड्रॉपिंग्स हैं वो ड्राई होंगी, उस जगह में जितने लोग गुजरते हैं, सांस लेते हैं, उन्हें ये सब इन्फेक्शंस होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। सो, ये मैंने बहुत जगह नोटिस किया है जहाँ पे कई एक राउंड अबाउट्स हैं, वहाँ पे लोग दाना डालते हैं और वहाँ पे सैकड़ों की तादाद में कबूतर इकट्ठे हो जाते हैं।
जी।
बहुत अच्छी बात है, आप ज़रूर खिलाइए, लेकिन उसके साथ साथ वहाँ की सफाई होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बालकनीज में भी इसी तरह कबूतर बहुत जल्दी ब्रीड करते हैं। अ, हर तीन चार महीने में अगर आपके यहाँ घोंसला है तो हर तीन चार महीने में उसमें से दो बेबीज निकल आएंगे।
जी।
और अ, ये तो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, कबूतर बहुत गंदे होते हैं, वो अपना घोंसला नहीं साफ करते।
<laughs>
जनरली पंछी जो हैं वो अपने घोंसले की बहुत सफाई करके रखते हैं, मगर कबूतर नहीं करते हैं।
सो उनसे बहुत ज़्यादा बीमारियां होने के चांसेस हो जाते हैं।
जी, तो डॉक्टर हम ये नहीं कहेंगे कि आप अगर पक्षियों या जानवरों को पसंद करते हैं तो उन्हें घर में ना रखें हमारे शो के बाद, पर मैं ये कहना चाहूँगी कि हम इन बीमारियों से कैसे बच सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हम टेस्ट किस तरह के अपने अपने टेस्ट कराएं या अपने Pets के टेस्ट कराएं ताकि हम बच, उनको भी अपने पास रख सकें और साथ ही हम भी हेल्दी और स्वस्थ रहें।
एब्सोल्युटली जी। हाँ। हाँ, तो अ, मैं यही कहूंगी कि एक तो खैर पक्षियों को पिंजरे में रखना अ, बहुत अच्छी चीज नहीं लगता है। आप उनको फ्री उड़ने दीजिए, आप उनको खिलाना चाहते हैं जरूर खिलाइए, लेकिन साथ साथ में वहां पे एक सफाई का जरूर इंतजाम होना चाहिए। जहाँ पे कबूतरों को, पक्षियों को खाना खिलाया जाता है, वहां पे ये इंतजाम हो कि अ, अच्छी तरह से सफाई हो, और जो सफाई करें उन्हें ये ध्यान रखने की जरूरत है कि वो हाथ में ग्लव्स पहने, फेस पे मास्क पहने, ताकि ताकि वो जो जितना अ, उनका रिफ्यूज है उसमें से स्पोर्स और बैक्टीरिया उनके ऊपर ना जाएं, और आसपास की जितनी हवा है वो साफ रहे।
जी।
और अ, घर में आपके जो Pets हैं उनका रेगुलर आप चेकअप कराइए, उनको वैक्सीन लगवाइए। जब वो बाहर से आपका पेट आपके साथ घूम के आता है, आप उसके जैसे आप अपने हाथ धोते हैं, अपना मुंह धोते हैं, उसी तरह अपने पेट के भी पैर धुलवाइए, उसके जितने पॉज हैं उनको साफ कराइए। पेट का भी आप जो मुंह है उसको धुलाइए, उसने कहाँ कहाँ मुंह डाला हुआ है, उसी मुंह से वो आपको चाटेगा, उसी मुंह से वो बाकी चीजों में डालेगा। तो वो सफाई का आप जितना ध्यान रखेंगे तो आप भी हेल्दी रहेंगे और आपका पेट भी हेल्दी रहेगा।
जी डॉक्टर, मैं ये भी सवाल जानना चाहती हूँ कि इंडिया में जो हम लोग हैं वो नेटिव इंडियन Dogs की जगह फॉरेन डॉग ब्रीड्स को रखना ज़्यादा पसंद करते हैं, तो इससे भी कुछ ज़्यादा या कम खतरा होता है?
सी एक तो ये है कि अ, जो अ, जो प्रॉप जो Dogs ब्रीड किए जाते हैं टू बी डोमेस्टिक Pets, सो उनका एक तो ये है कि हमें पेडिग्री पता होता है, तो उनके बारे में हमें पता होता है कि वो कितना फ्रेंडली होगा, कितना वो अ, घर में एडजस्ट करेगा।
जी।
अ, जो नेटिव Dogs हैं, some of them are very popular, जो कि लोग पालते हैं और जो बहुत अच्छे से रहते हैं। लेकिन मैंने ये देखा है कि जो स्ट्रीट Dogs हैं, अ, बहुत लोग जैसे स्ट्रीट डॉग को अडॉप्ट कर लेते हैं, ले आते हैं, मगर वो घर पे नहीं एडजस्ट हो पाते बिकॉज उनकी ब्रीड इस तरह की होती है कि वो खुले में ही रहते हैं।
अडॉप्ट कर लेते हैं। जी जी। हम्म।
तो एक तो ये प्रॉब्लम हो जाती है कि वो डोमेस्टिकेट नहीं हो पाते हैं। और कई बार ऐसा होता है कि वो अ, जिस घर में पलते हैं उन्हीं लोगों को अटैक भी करने लग जाते हैं, तो इसलिए वो बहुत ज्यादा सेफ नहीं हो पाते हैं।
जी, खेलते खेलते बहुत ज़्यादा एग्रेसिव हो जाते हैं कई बार।
अ, और जो हाँ एग्रेसिव हो जाते हैं, हाँ, क्योंकि क्योंकि वो उनका जो ब्रीड है वो इस तरह से है कि वो अ, बाहर रहने के लिए ही हैं।
जी।
दैट्स वाई ब्रीडिंग थोड़ा इम्पोर्टेंट हो जाती है।
जी।
बाकी जो नेटिव इंडियन Dogs जो ब्रीडिंग के लिए ही अ, बने हैं, अ, उनको लोग करते हैं, पसंद करते हैं, पालते भी हैं।
हम्म।
बट स्ट्रीट Dogs में वाइल्ड, वही वाइल्ड एनिमल में और डोमेस्टिकेटेड एनिमल में थोड़ा डिफरेंस हो जाता है।
बिल्कुल।
और अगर हमने एज पेट रखना है तो उसी को हम रखेंगे जिसमें अ, वो वाले फीचर्स हैं जो हमें एक पेट में चाहिए, जो कि फ्रेंडली हो, जो बच्चों के साथ अ, रह सके और जिसके साथ हम भी सेफ फील करें।
जी। डॉक्टर, अभी हमने नोएडा की काफ़ी सारी खबरें सुनी थी जिसमें वो आप पे तो अटैक नहीं करता है पर आपके आसपास बच-, छोटे बच्चों को अटैक कर सकता है, तो ये कितना बड़ा खतरा है, क्योंकि रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी ही बनती है, क्योंकि आप उसको पाल रहे हैं, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है।
जी। हाँ बिल्कुल। एब्सोल्युटली। हम्म।
तो इसके बारे में भी आप क्या कहना चाहेंगे?
हाँ। हाँ, सो बिल्कुल अगर आपने एक पेट रखा है तो उसको ट्रेन करना ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। हमारे देश में हमने Pets रखना तो सीख लिया है, लेकिन अभी तक हम उसकी ट्रेनिंग पे इतना ज़्यादा ध्यान नहीं रखते हैं।
जी, जी।
और जो लॉज हैं अ, उन पे भी हम इतना ज़्यादा कंसंट्रेट नहीं करते हैं। अ, जबकि अ, जो एरियाज हैं, अ, आपने शायद सुना होगा कि इवन इंग्लैंड में ब्रिटेन ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर जो है, he is also not above the law. उन्होंने ऐसी जगह पे जहाँ पे डॉग को लीश अलाउड नहीं था, उन्होंने उसकी लीश हटा दी तो उनको भी टोक दिया गया, उन पे भी फाइन हो गया।
जी, जी। पनिश के, हाँ, वो पनिशमेंट दें।
हाँ हाँ। सो हम लोग क्या ऐसा कुछ नहीं है, हम कहीं पे भी अपने डॉग को छोड़ देते हैं और कोई कुछ कहता है तो हम उससे लड़ पड़ते हैं।
जी।
सो इसलिए training of the dogs is very important. और जहाँ पे हमें लगता है कि ये एरिया सेफ नहीं है, हमें उसको बिल्कुल छोड़ना नहीं चाहिए। और इसके लिए लॉज होना ज़रूरी है।
बिल्कुल।
लिफ्ट में अगर हम जा रहे हैं और लिफ्ट में कोई और लोग हैं और हमें पता है कि हमारा डॉग एग्रेसिव है, तो हमें लिफ्ट में उसको नहीं लेके जाना चाहिए अगर बाकी लोग और हैं, क्योंकि छोटा एरिया है, उसको हम हो सकता है ना संभाल पाए।
जी।
तो ट्रेनिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट।
जी।
और यस, अपने साथ साथ दूसरों की सेफ्टी हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है।
जी। Dogs की तो बात हो गई, Cat की बात करना चाहूँगी। आजकल Cat को बहुत ज़्यादा पाला जा रहा है, तो Cat से किस तरह की प्रॉब्लम्स हो सकती हैं?
अगेन सिमिलर प्रॉब्लम्स होती हैं Cats के साथ भी। Cats हालांकि अ, थोड़ी ज़्यादा इंडिपेंडेंट होती हैं और उनको आप लीश पे भी नहीं रख सकते, वो अपनी मर्जी से आती हैं, अपनी मर्जी से जाती हैं। लेकिन चेस्ट इन्फेक्शंस के चांसेस जो हैं, अगेन Cats जो शेड करती हैं वो उनके साथ ज़्यादा होती हैं। हालांकि ये है कि Cats के साथ अ, थोड़ा सा मतलब अ, वो इतना ज़्यादा आपके ऊपर अ, अ, मतलब चढ़ती नहीं हैं और इतना ज़्यादा, जैसे Dogs बहुत ज़्यादा अफेक्शनेट होते हैं, बहुत शो करते हैं अपना अफेक्शन, बट Cats के साथ जो चेस्ट के इन्फेक्शन के चांसेस हैं बहुत ज़्यादा होते हैं। इनफैक्ट जो जिन लोगों की इम्यूनिटी थोड़ी सी कम है उसमें हम लोग कहते हैं कि आपको थोड़ा सा Cat से दूर रहना चाहिए, because again there are certain diseases जो Cats में होती हैं और वो इंसानों में हो सकती हैं।
ओके।
वो चेस्ट डिसऑर्डर्स होते हैं, निमोनिया जैसे हो सकता है।
जी, तो यदि पेट को किसी तरह की बीमारी, जैसे अभी आप बता रही हैं, हो जाए और उसका इलाज चल रहा है, तो ऐसे में हमें घर में किस तरह की सावधानियां बरतनी चाहिए?
वो तो डिपेंड करता है ना, अगर आपके पेट को कोई इन्फेक्शन है जो कि इंसानों को लग सकती है तब तो ऑब्वियसली आपको अपना ध्यान रखना पड़ेगा।
जी। हम्म।
अ, कुछ ऐसी बीमारियां होती हैं जो सिर्फ Pets को होती है, इंसानों को नहीं होती हैं, तो वो अलग चीज है। बट अगर आपके पेट को इस तरह की कोई बीमारी है तो बेटर ये रहेगा कि आप उसको वेटनरी हॉस्पिटल में रखिए जब तक उसका इन्फेक्शन पूरा क्लियर ना हो जाए।
हम्म। जी डॉक्टर बेला, जैसे आपने कहा रेबीज़ बहुत खतरनाक बीमारी है जो हमें बंदर, कुत्ते और बिल्ली के काटने से होती है, पर मैं जब पढ़ रही थी तो ये भी देखा था कि सिर्फ काटने से ही नहीं, अगर आपके कोई कट लगा हुआ है शरीर में और वहाँ पर उसका पंजा या नाखून लग जाता है तो उससे भी आपको रेबीज़ होने का खतरा है।
सलाई उसका सलाई सलाइवा से।
इस पे आप क्या बताएंगी?
सी रेबीज जो है वो अगर किसी जानवर को रेबीज का इन्फेक्शन हुआ है, उसका सलाइवा से नॉर्मली जाता है, तो उसका सलाइवा आपके शरीर में अगर जाता है तो उसके थ्रू रेबीज हो सकती है।
जी। हम्म।
रेबीज का बचाव जो है वो थ्रू वैक्सीन हो सकता है। सो, अगर इमीडिएटली वैक्सीन दे दिया जाए, उसके जो डोजेस होते हैं, अ, छह डोजेस होते हैं, तो इंसान बच सकता है। लेकिन अगर किसी को रेबीज का इन्फेक्शन हो जाए, बीमारी हो जाए, तो उससे नहीं बचा जा सकता है। सो, अगर अ, किसी जानवर का आप जानवर ने काट लिया है या उसका दांत लग गया है, उसका सलाइवा लग गया है और हमें नहीं पता है कि वो प्रोटेक्टेड है या नहीं, तो इमीडिएटली जाके रेबीज वैक्सीन लगवाना है और पूरे डोजेस लेने हैं।
जी, अगर आपको थोड़ा सा भी डाउट है तो तो आप रेबीज़ का इंजेक्शन ले सकते।
वैक्सीन बिल्कुल बिल्कुल, अगर डाउट है तो वैक्सीन ले लेना चाहिए।
जी डॉक्टर, चलते चलते आप हमें क्या सलाह देना चाहेंगी कि अपने पेट को ट्रेन करना कितना ज़रूरी है जिससे वो घर और बाहर कहीं भी किसी को नुकसान ना पहुंचाए? साथ ही अगर हमारे घर में बच्चे और बुजुर्ग हैं तो हम किन किन बातों का ध्यान रखें?
पेट को ट्रेन करना उतना ही जरूरी है जितना अपने बच्चों को पढ़ाना, है ना।
जी।
हम अपने बच्चों को अ, ये समझते हैं कि वो पढ़ लिख के और एक अ, अच्छे नागरिक बने, उसी तरह हमारे पेट भी ट्रेंड रहेंगे तो वो अ, हम मानते हैं कि वो घर के सदस्य हैं, है ना।
बिल्कुल।
तो इसलिए ज़रूरी है कि उन्हें भी प्रॉपर ट्रेनिंग मिलनी चाहिए ताकि हम भी सेफ रहें और हमारे आसपास के लोग भी सेफ रहें।
और किसी तरह के भी सिम्टम्स नज़र आए तो उसे नज़रअंदाज ना करें।
और हाँ, उसे नहीं करना चाहिए। और छोटे बच्चे जो हैं वो एक तरीके से तो अ, हम लोग ये मानते हैं कि अ, छोटे बच्चे जो हैं उनके साथ Pets अगर होते हैं तो बच्चों की ग्रोथ अच्छी रहती है, लेकिन साथ में अ, बच्चों को ये चीज़ भी सीखने की ज़रूरत होती है कि वो पेट का अ, जो पेट के खाने की चीज़ है, उसके बर्तन हैं, उससे दूर रहें।
जी।
पेट का जो अ, जहाँ अगर शेडिंग हो रही है उसको ना मुंह में डालें। तो ये सब चीज़ों का हमें ध्यान रखना चाहिए।
जी।
और दूसरा, बुजुर्गों के साथ अगर उन्हें सांस की कोई तकलीफ होती है, अगर उन्हें कोई इस तरह की बीमारी है, अगर वो स्टेरॉइड्स पे हैं, तो उन्हें पेट से थोड़ा सा दूर रहना चाहिए।
जी डॉक्टर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और हमारे तमाम सवालों के जवाब देने के लिए। Thank you so much doctor.
Thank you.
तो अगर आप में से किसी के घर में भी पेट एनिमल है और आप भी अपने पेट को अपने घर का एक खास हिस्सा मानते हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन यदि आप अपने घर में कोई भी पालतू जानवर रखते हैं तो उससे थोड़ी दूरी बनाकर रखिए, जैसा कि डॉक्टर ने भी सलाह दी है। अपने जानवर या पक्षी को समय-समय पर पशु चिकित्सक के परामर्श से टीके लगवाएं और उनकी साफ़ सफाई का बिल्कुल ध्यान रखें और अपने पालतू जानवर के अलावा अपने स्वास्थ्य पर भी नज़र रखें। आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाज़त, हम फिर हाजिर होंगे हेल्थ के साथ किसी एक नए विषय के साथ। चलते चलते हम आपको बताना चाहते हैं TV9 डिजिटल के न्यू इनिशिएटिव TV9 वन के बारे में। आखिर क्या इनिशिएटिव आई, देखते हैं इस छोटी सी वीडियो में।
Today, doctors are busier than ever providing care and advice to patients. And the reality is that an average patient now spends much more time in the waiting room than in the doctor's chamber. With such a captive audience, it's time to put their wait time to good use. Introducing TV9 Waiting Area Network that provides premium patient engagement experience through engaging and informative videos. These videos are created keeping in mind an Indian patient seeking medical attention. TV9 Waiting Area Network provides a perfect platform for educating the patients on everything a doctor's practice has to offer while elevating the doctor's brand at the same time. As a doctor, all you need is to have Wi-Fi at your clinic and we'll take care of the rest. We provide you with a TV, a media player, your clinic profile, and a playlist customized as per your practice. Combine all this with the regular news updates from TV9 and you have an awesome branding and marketing tool for your clinic. Write to us at wan at tv9.com and we'll get in touch with you to set up our solution at your premises.